Good morning student. Today's topic leadership, meaning and importance and characteristics. नेतृत्व, अर्थ एवं महत्व एवं विशेषताएँ। प्रत्येक संस्था में कर्मचारियों को कार्य हेतु अभिप्रेरित करने के लिए जिन साधनों का प्रयोग किया जाता है उनमें से नेतृत्व, लीडिंग और Leadership भी एक प्रमुख साधन एवं तकनीक है। प्रबंध जगत में नेतृत्व का एक अपना ही विशेष स्थान है। एक स्थान, एक संस्था की सफलता या असफलता काफ़ी हद तक नेतृत्व की किस्म पर निर्भर करती है। यदि कर्मचारियों की क्रियाओं का सही ढंग से संचालन किया गया और उनका प्रभावी ढंग से मार्गदर्शन किया गया है तो कोई भी कारण ऐसा नहीं होगा जिसकी वजह से संस्था को असफलता का सामना करना पड़े। पीटर एफ ड्रकर के अनुसार प्रबंधक किसी व्यावसायिक उपक्रम का प्रमुख एवं दुर्लभ प्रसाधन है। अधिकांश प्रतिष्ठानों के असफल होने का प्रमुख कारण अकुशल नेतृत्व ही है। ग्लोवर भी कहते हैं कि अधिकांश व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में असफल होने के अकुशल नेतृत्व जितना उत्तरदायी है उतना कोई अन्य कारक नहीं है। अतः स्पष्ट है कि प्रभावी नेतृत्व एक उपक्रम की सफलता तथा विकास का मूलाधार है। नेतृत्व Leadership के कुछ परिभाषाएँ दिए गए हैं, यानी Leadership, लीडर वे व्यक्ति जो दूसरे को प्रभावित करने की योग्यता रखते हैं, persons who has the ability to influence others. नेतृत्व Leadership, नेतृत्व का अभिप्राय उस योग्यता से है जो उद्देश्य प्राप्ति के लिए लोगों को प्रभावित करती है। Leadership means that quality which influence people for the attainment of a goal.
जॉर्ज आर टेरी के अनुसार नेतृत्व व्यक्तियों को पारस्परिक उद्देश्यों के लिए स्वैच्छिक प्रयत्न करने हेतु प्रभावित करने की योग्यता है। कांटूज एवं ओडोनेल के अनुसार किसी लक्ष्य के प्राप्ति हेतु संप्रेषण के माध्यम द्वारा व्यक्तियों को प्रभावित कर सकने की योग्यता नेतृत्व कहलाती है। चेस्टर आई वर्नाट्स के अनुसार नेतृत्व के आशय व्यक्ति के व्यवहार के उस गुण से है जिसके द्वारा वह अन्य व्यक्तियों या उनकी क्रियाओं का संगठित प्रयास में मार्गदर्शन करता है। सामाजिक विज्ञान के शब्दकोश के अनुसार नेतृत्व से आशय किसी व्यक्ति एवं समूह के मध्य ऐसे संबंध हैं जिससे कि सामान्य हित के लिए दोनों परस्पर मिल जाते हैं और अनुयायियों का समूह उस एक व्यक्ति के निर्देशानुसार ही कार्य करता है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि नेतृत्व वह शक्ति है जिसके गुण अधीनस्थों या कर्मचारियों के एक समूह से वांछित कार्य स्वेच्छापूर्ण तथा बिना दबाव से कराए जाते हैं। नेतृत्व की अवधारणा प्राचीन तथा आधुनिक, concept of leadership, old and new, modern. नेतृत्व प्राचीन अवधारणा उसकी नवीन अवधारणा से बिल्कुल भिन्न है। प्राचीन अवधारणा के अनुसार नेता निरंकुश होता है। वह अपने प्रभावशाली व्यक्तित्व द्वारा अपने अनुयायियों से अपनी इच्छानुसार कार्य कराने में समर्थ होता था। कार्य कराने के लिए वह दूषित से दूषित हथकंडे अपनाता था। वह अपने अनुयायियों पर स्वचालित विधि के द्वारा प्रभाव रखता था, अनुयायियों को कुशल नेतृत्व प्रदान करता था और अपने नेता के विरुद्ध आवाज़ उठाने का प्रश्न ही नहीं उठता था, क्योंकि ऐसी आवाज़ उठाने का आभास होते ही उसे दबा दिया जाता था। किंतु नेतृत्व की नवीन अवधारणा अथवा आधुनिक अवधारणा के अनुसार नेता अपने अनुयायियों को कुशल नेतृत्व प्रदान करता है और अपने साथ नेतृत्व में भाग लेने का आवश्यक प्रशिक्षण देकर वांछित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए कार्य करता है। इसके लिए वह अपने अनुयायियों को भी संभावित करता है तथा प्रमुख उद्देश्यों की पूर्ति के लिए जो कि सबको मान्य होते हैं, उनका प्रयोग करके सहयोग की भावना के साथ कार्य करता है। आधुनिक नेतृत्व अपने अनुयायियों की सुख सुविधाओं का ध्यान रखता है। कांटूज एवं ओडोनेल नेतृत्व की एक अतिरिक्त उत्तेजना के रूप में मानते हैं जो कर्मचारियों के सामान्य काम करने की गति में कुछ अधिक वृद्धि करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उनके अनुसार कर्मचारी सामान्यतः अपनी कुल क्षमता के साठ प्रतिशत ही कार्य करते हैं तथा उनकी शेष चालीस प्रतिशत क्षमता का उपयोग करने के लिए नेतृत्व की आवश्यकता होती है। नेतृत्व की विशेषताएँ, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Leadership। नेतृत्व की परिभाषाओं के अध्ययन के उपरांत इसकी निम्न विशेषताएँ हो सकती है। पहला, अन्य व्यक्तियों द्वारा अनुसरण करना, फॉलोइंग बाय अदर्स। अनुयायियों के अभाव में नेतृत्व की कल्पना ही नहीं की जा सकती है। अतः सफल नेतृत्व के लिए यह जरूरी है कि नेता के निर्देशानुसार चलने वाले लोगों की संख्या पर्याप्त तभी पर्याप्त तभी तृतीय पक्ष नेता को मान्यता देगा। जितने अधिक अनुयायी होंगे उतना ही कुशल नेतृत्व समझा जाएगा। सेकेंड, नेता एक स्वयं क्रियाशील होना, Leader himself should be active. नेतृत्व की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि नेता को स्वयं क्रियाशील होना चाहिए। सफल नेतृत्व के लिए केवल यह आवश्यक नहीं कि नेता का अनुसरण करने वाले लोगों की संख्या अत्यधिक है, वरन आवश्यकता तो इस बात की है कि नेता स्वयं संस्था के नियम उद्देश्यों की पूर्ति के लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं। उसे केवल उपदेशक ही नहीं वरन एक कर्मठ कार्यकर्ता भी होना चाहिए। तीसरा, परिस्थितियों का ध्यान रखना, ड्यू रिगार्ड टू सर्कमस्टांसेस। नेतृत्व बहुत कुछ परिस्थितियों पर भी निर्भर करता है। यह हो सकता है कि एक व्यक्ति अमुक परिस्थिति जैसे युद्ध अवधि में सफल नेतृत्व प्रदान करने, किंतु कुछ परिवर्तित परिस्थितियों जैसे शांतिकाल अथवा मंदी की अवधि में उसमें यह क्षमता न रहे। चौथा, आत्मबोध अथवा स्वयं के गुण दोषों की जानकारी, knowledge about the plus and the minus of The self. नेता को स्वयं के विषय में कोई भ्रांति नहीं होनी चाहिए, उसे अपने गुण दोषों का सही सही ज्ञान होना चाहिए। पांचवा पॉइंट, हितों की परस्पर एकता, यूनिटी ऑफ इंटरेस्ट। जॉर्ज टेरी के शब्दों में सफल नेतृत्व की यह एक विशेषता है कि नेता तथा उसके अनुयायियों के हित परस्पर एक श्रृंखला में बांध बंधे रहने चाहिए, अन्यथा हितों के विरोध होने से रस्साकसी की आशंका होती रहती है। ऐसे नेतृत्व को दुर्बल अथवा प्रभावहीन हो सकता है। Thank you student.